इस्टेशन साइन प्लेसेज में आप सबी लोगों का वेलकम करता हूँ आपके अपने इस यूटूब के चैनल में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गोला गोकर नाथ रिल्वे इस्टेशन पर बने माल गोदाम के बारे में कि आखिरकार गोला रिल्वे स्टेशन पर जो माल गोदाम बनाये गया है उसका फायदा क्या हुआ क्योंकि गोला रिल्वे स्टेशन पर माल गोदाम होने के बावजूद भी माल गाड़ी के दौरा गोला रिल्वे स्टेशन पर माल नहीं आ रहा है और सीतापूर रेल्वे स्टेशन पर ही उतारा जा रहा है ऐसा हम नहीं कह रहे हैं अकबार में निकली खबर कह रही है बेकायदे मैंने उसकी कटिंग भी इस वीडियो के अंत में लगाई है आप लोग वीडियो को रोग कर जोब पढ़िएगा तो देखे फ्रेंट्स एक एकस्प्रेस टेंज आ रही है इस टेशन का नाम मुझे नहीं मालू अगर आप लोगों को मालूम है तो कमेंट्स करके जो बताईएगा तो बात चल ली थी गोला गोकरनाथ रेल्वे स्टेशन की जहां पर मालगोदाम बनाया गया कि आखिरकार मालगोदाम बने होने के बावजूद भी जो खाद है या कुछ अन्यज़ूरी जो चीजिये हैं जिनका आयात किया जाता है जो लखीमपूर के व्यापारी है वो आयात करते हैं और अपना माल गाड़ी के सहारे मंगाते हैं तो उसके बावजूद भी उनका जो माल है वो सीथापूर में ही उतारा जा रहा है जिसकी वजह से कई जो माल है लखीमपूर में वो महगे मिल रहे हैं तो क्यो नहीं माल सीधे गोला रेलवेई स्टेशन पर उतारा जारा है जिससे की लागत भी अधिक बढ़ रही है पहले तो माल गाड़ी को भाड़ा देना उसके बाद फिर ट्रक के माध्यम से लखीमपूर या अन्य जगा पर पहुंचाना जिससे की जो माल मिल रहा है वो और भी महगा मिल रहा है तो गोला गोकरनाथ रेलवे स्टेशन का एक छोटा सब्यू दिखा रहे हैं हम आप रहों को काफी पुराना वीडियो है तो मौका मिला बात रखने का कि आखिर का जब पीली बीच जिले में चार माल गोदाम हो सकते हैं तो लखीमपूर जिले में टाउन हाल्ट पर बनाया जा सकता है परियात मात्रा में वहाँ पर जगा है रोड भी वहाँ से कनेक्टेड है आसानी से कनेक्ट भी हो सकती है माल को लाने ले जाने लोडिंग अनलोडिंग आसानी से हो सकती है खीरी को इस्टेशन का दर्जा भी मिल जाएगा तोकि लगबग 70-80 हजार की आवादी भी है एक टाउन है टाउन एरिया है और नाम भी जिले का ही है खीरी अब पीली भीत जिले में किस तरह से 4 मालगोदाम हैं हम आप लों को फिट से बता रहे हैं पीली भीत में एक मालगोदाम हो गया दूसरा जो मालगोदाम है वो शजहापूर की दिशा में भोपतपूर तीसरा बीसलपूर रेलवे स्टेशन और चाथा जो मालगोदाम है वो पूरन पूर रेलवे स्टेशन और जबकि इतना बड़ा जिला भी नहीं है जबकि लखीमपूर यूपी का सबसे बड़ा जिला है तो यहाँ पर कम से कम दो मालगोदाम तो होना ही चाहिए है जिससे कि लखीमपूर के व्यापारियों को भी आसानी हो और खास दोर से जो धोरारा ईसा नगर के जो वियापारी है उनके लिए भी आसानी हो क्योंकि गोला के माल गोदाम पर जो भी माल उतरता है तो महमदी और पलिया जो आसपास के उधर के छेत रहे तिकुनिया तो वहाँ के व्यापारियों को उसका लाब मिलता है ठीक उसी तरह से अगर लखीमपूर के करीब में खीरी टाउन हाल्ट पर मालगोदाम बना दिया जाए तो बहुत ही आसानी होगी तो आप देख सकते हैं गोला के बज़ाए सीतापूर में उतारी जारी है रेक इसलिए महगा मिल रहा है सामान तो इस पर रेलवे को ध्यान देना चाहिए है क्योंकि बारिकी से निरिक्षन करते हैं हम लोग और हर चीज के बारे में पता भी है लखीमपूर जिले के बारे में इसके अलवा पडोसी जिले सीतापूर में भी देखिए दो मालगोदाम हैं सीतापूर में और एक खैरबाद में 6 किलमेटर की दूरी पर ही जबकि यहां तो दूरी लगबग आप मान के चलिए 40 किलमेटर के करीब में हो जाएगी खीरी से हरगाओं के बीच में सामने देख कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जैहिंद